तो डियर हम लोग जो है traffic engineering में क्वेशंस discuss कर रहे थे तो अब हम लोग यहाँ पे questions डिसकर्स करेंगे traffic engineering में और भी questions है जो कि आपके लिए ज़रूरी है ठीक है तो यहाँ पे questions हम लोग discuss करते हैं और देखो डियर आप लोग प्रैक्टिस खुद से जरूर किया करो क्योंकि अगर आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करोगे तो हम कितना भी बता लेंगे वो effective नहीं होगा तो अगर आपको effectively त्यारी करनी है ना ठीक है semester exam pass करना बड़ी बात नहीं है आप किसी तरीके ना किसी तरीके से pass हो जाओगे लेकिन semester exam pass होने के बाद फिर क्या करना है कुछ तो सोचना होगा ना क्योंकि semester exam के बाद आप सोचोगे कि मुझे त्यारी करना है तो नहीं हो पाएगा आपको पाले सहीं लगना पड़ेगा जो गलतियां मैंने किये मैं नहीं चाहता कि आप भी वो गलतियां करो मैं मानता हूँ कि कई बार जो है प्रस्थितियां अलग होती है हल इंसान के लिए लेकिन कुछ basic प्रस्थितियां वैसी होती है जो सभी के लिए जरूरी होता है और वो सभी के साथ आते हैं तो जो basic needs जो कि मैंने छोड़ा है वो आप ना छोड़ें आप ना गवाएं मेरे अंदर बताने को लेकिन मैं वो बता नहीं सकता क्योंकि मेरी जो कहानी है ना वो अपने आप में ही एक book लिखा जाएगा मेरी कहानी पे और हर किसी के life का एक कहानी होता है जो अपनी level पे दुखदाई होता है लेकिन उस दुखदाई पल से आपको बाहर निकलना होगा बाहर निकलोगे तभी कुछ हो पाएगा नहीं बाहर निकलोगे कुछ नहीं होने वाज़ा है जीवन में बहुत कुछ कर गुजरना है और बहुत सारी चीजे कर गुजरने को है बस आपको अपना लक्ष बनाना होगा कि आपको करना क्या है और कैसे करना है कठना ही हर समय आएगा आपको लगता होगा कि मेरा दोस्त बहुत जादा पढ़ता है और उसका जौब हो गया मैं भी उससे जैसा पढ़तों बड़ मेरा जॉब नहीं हो रहा है या फिर आप सोचते हो कि मैं इतना पढ़ता हूँ बड़ मेरा कुछ नहीं हो रहा है मेरा दोस्त है जो थोड़ा बहुत भी पढ़ रहा है उसका बहुत कुछ हो जा रहा है तो इससे हतास नहीं होना है हो सकता है कि कुछ गलतियां होगी जो आप कर रहे होंगे या हो सकता है कि उसका पढ़ने का तरीका अलग हो आपका तरीका अलग हो हो सकता है कि आप जो चीजे चार घंटे में समझते हैं वो आपका दोस्त एक घंटा में समझ लेता हो तो nothing matter कि कौन क्या कर रहा है आप क्या कर रहे हो ये matter करना चाहिए आपको हमेशा अपने आप के बारे में सोचना है दूसरों के बारे में सोचना छोड़ दो कि दूसरा क्या करेगा क्या कर रहा है और क्या कहेगा इन बातों को भूल जाओ इग्नोर करो और जो में पॉइंट है जो में मुद्दा है वो है कि आप जो कर रहे हो वो अच्छे से करो और इतना लगन से करो ताकि कोई आपको रोक ना सके और अगर कोई रोक भी रहा है तो उसका ऐसा सबक सिखाओ कि दुवारा वो आपसे बात करने में डरें यानि अपना खौफ बना कर रखो डिया रहे है क्योंकि अगर आप अपना खौफ बना कर नहीं रखोगे न तो हर कोई आपका मजाक उड़ा जाएगा हर कोई मजाक दुवाना है कि अपना ऐसा प्रह्षान बनाना है जो आपको नाम से कहे कि हां ये कोई बंदा था या यह कोई बंदी थी जो ऐसी काम ऐसा काम कर गया तो यह आपको सोचना पड़ेगा बोला जाता है दो चीज जो सफल हुआ है वो आपको ये बताएगा कि सफल होने के बाद क्या प्राप्त होता है लेकिन जो असफल होता है न वो आपको बताएगा कि क्या असफल होने के बाद जो तकलीफ होती है न वो कैसा लगता है प्लस क्या कारण रहा था कि वो असफल हुआ वो बताएगा यानि फेलूर कैसे जी रहा है ये बताता है और जो सकसेज है वो बताता है कि सफल होने के बाद आपको क्या मिलने वाला है जो सफल हुआ है वो आपको बस यही बता सकता है सफल वेक्ति जो है वो यह आपको कभी नहीं बता सकता है कि जो फीलूर है वो क्या जहेल रहा है कभी नहीं बता सकता है क्योंकि उस चीज़ को उसने कभी फील ही नहीं किया है कभी फील करेगा महसूस करेगा तब तो उसको प क्विशन्स हम लोग discuss करते हैं नहीं तो फिर इस तरीके की परवचन तो भूत हैं देने को लेकिन कुछ पढ़ाई की भी काम हो जाए कुछ अपना बात भी निकल जाए हना तो चलिए start करते हैं अपनी आज की क्विशन्स स्रीज को